आज हम आपको लेकर चलते हैं PRA Energy System के New Site पर जहां हम आपको दिखाएंगे कि हमारे Steam Boiler और Cattle कैसे वर्क करता है और हम Steam Boiler और Cattle का प्रयोग करके क्या-क्या बना सकते हैं किस-किस प्रकार की मिठाईयां बना सकते हैं और इसको चलाने के लिए क्या-क्या चीजों की जरूरत पड़ती है और कितने वर्कर की जरूरत पड़ती है तो आईए चलते हैं 1. पूर्ण वसा वाले दूद को एक भारी तले वाले पैन में डाले भारी तले का पैन दूद को जलने से बचाता है दूद गरम करना दो, पैन को मध्यम आँच पर रखें और दूद में उबाल आने दें, इसे नीचे चिपकने से रोकने के लिए बीच बीच में हिलाते रहें, गर्मी कम करना, तीन, दूद में उबाल आने पर आँच धीमी कर दें, दूद को धीमी आँच पर उबालते रहें, सरगर्मी चार, दूद को सतह पर परत बनने या पैन से चिपकने से रोकने के लिए दूद को बार-बार हिलाएं वाश्पित होती नमी पांच जैसे जैसे आप दूद को उबालना और हिलाना जारी रखेंगे आप देखेंगे कि यह धीरे-धीरे गाड़ा हो रहा है दूद की मात्रा और गर्मी के आधार पर इस प्रक्रिया में एक पॉइंट पांच से दो घंटे तक का समय लग सकता है परीक्षण संगती चे यदि आपके पास खाद्य थर्मामीटर है तो खोया लगभग 200 थानान दो सो पांच दीगी एफ तान तान सी तापमान तक पहुँचने पर तयार है यदि आपके पास थर्मामीटर नहीं है तो आप एक साधारन परीक्षण कर सकते हैं अपनी उंगलियों के बीच थोड़ी मात्रा में खोया लें ये एक नरम गेंद बननी चाहिए और आपकी उंगलियों से चिपकनी नहीं चाहिए गर्मी से हटाना साब एक बार जब खोया वांचित स्थिर्ता तक पहुँच जाए तो इसे गर्मी से हटा दे सावधान रहें क्योंकि यह अत्यधिक गर्म होगा शीतलक 8 खोया को कमरे के तापमान तक ठंडा होने ले ठंडा होने पर यह और गाड़ा हो जाएगा खोये का प्रयोग 9 आपका घर का बना खोया अब विभिन भारतिये मिठाईयों और मिठाईयों में उप्योग के लिए तैयार है आप इसे कुछ दिनों के लिए रेफ्रिजरेटर में एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं या लंबे समय तक स्टोर करने के लिए इसे फ्रीज कर सकते हैं घर पर खोया बनाना एक फायदेमंद प्रक्रिया है जो आपको इस आवश्यक भारतिय मिठाई सामगरी के सम्रिद्ध प्रामानिक स्वाद का आनंद लेने की अनुमती देती है अपने पसंदीदा व्यंजनों में अपने घर में बने खोया के साथ प्रयोग करें और इससे होने वाले अंतर का आनंद लें इस पूरे साइट को संभालने के लिए पांच से दस लोगों की आवश्यक्ता होती है और अंत में अगर आप यह मशीन हमसे खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिये गए नंबर पर हमारे टीम से कांटेक्ट करें